हलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल जीवो जीवन आप सभी का मेरे चैनल जीवो जीवन पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों मैं डॉक्टर अन्शु पांडे आज के इस वीडियो में आपको सपने में शीवजी और उनके विभिन सुर्पों के देखने का मतलब बताऊंगी दोस्तों वैसे तो जीवन में हम कभी न कभी कोई न कोई सपना देखते ही रहते हैं और सही माने तो इन सपनों का सीधा सम्मन्ध हमारे जीवन से होता है ऐसे में यदि हम सपने में शीवजी और उनके विभिन सुर्पों का सपना देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों सपने में यदि आप शिवलिंग का सपना देखते हैं तो यह सपने अत्यंत शुम माना जाता है सपन विग्यान के नुसार यदि आप सपने में शिवलिंग का सपना देखते हैं तो यह सपना यह संकेत देता है कि पिछले जन में भी आप शिव जी के भाक्त रह चुके हैं दूसरी तरफ यदि आप सपने में शिवलिंग देखते हैं, तो आपके निकर भविश में कोई खास मनोकामना पून हो सकती है, दोस्तों सपने में शिवलिंग को देखना धन आदमन का वी सुचक माना जाता है, दोस्तों आपकी कोई पुरानी इक्छा भी पूरी हो सकती है, को माता पार्वती के साथ देखते हैं तो स्वप्न शास्ट के नुसार यह अत्यंत शुप्स्वप्न माना जाता है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि यदि आपने माता पार्वती जी और शीव जी को साथ देखा है, तो ये समझ जाए कि यदि आप अविवाहित हैं, तो जल्दी आपके विवाहित हैं, दूसरी तरफ यदि आप विवाहित हैं, तो आपके विवाहित सुखों में बढ़ हो सकती है, आपको जल्दी कोई अच्छी सूचना प्राप्त हो सकती है, दो जल्द ही आपको उस बिमारी से निजात मल जाएगी और आपको किसी अच्छी ख़बर को सुनने का मौका प्राप्त होगा दोस्तों यह सपने में आप शीव जी के चंद्रमा को देखते हैं और उनकी जटाओं पर चंद्रमा देखते हैं तो यह सपन विज्ञान के अनुसार अत्यंत शुब सपन माना जाता है दोस्तों यह सपना यह बताता है कि जल्द ही आप कोई खास नेड़े लेंगे जो सफन होगा दोस्तों चंद्रमा को ज्यान का प्रतीक माना जाता है ऐसे मेदी आप यह सपना देखते हैं और आप जीवन में किसी परिछा से गुजर रहे ह हैं तो उसमें आपको सपनता अवश्य प्राप्त होगी दोस्तों सपने में यदि आप शंकर जी के त्रिशून को देखते हैं तो यह सपना भी शुब माना जाता है दोस्तों यह सपना यह संकेत देता है कि यदि आप किसी संकट से गुजर रहे हैं तो जल्दी वह संकट सम दोस्तों सपने में यदि आप शिव जी के डमरु को देख रहे हैं या डमरु की आवाज सुन रहे हैं तो यह तिन्त सकरात्मक स्वपन माना जाता है दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जल्द ही आपको खास समझार प्राप्त हो सकता है और आपके जीमन में खुश हाली आ सकती है दोस्तों सपने में यदि आप शलकर जी को तांड़ों रुद्ध करते हुए देखते हैं तो वैसे तो तांड़ों रुद्ध करना शीव जी के क्रोध का प्रति माना जाता है परिंतिदी आप सपने में शीव जी को तांड़ों करते हुए देखते हैं तो ऐसा माना जाता है कि आपको विशेस परस्ततियों में लाब की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों वैसर जीवन में यदि आपको सपने में शिव जी के किसी भी सुरुप का दर्शन होता है अत्वा आप सपने में शिव जी के किसी भी सुरुप को देखते हैं तो खुश हो जाएए क्योंकि यह सपना अत्यानत शुब सपन माना जाता है दोस्तो सपन विग्यान के अनसार शिव जी का सपना हर तरीके से शुब सपन माना जाता है चाहे वह किसी भी सुरूप का क्यों न हूँ यह सपना सीधे अर्थ में यह संकित दिता है कि जो भी आग तक आपने दुख जहले हैं परशानिया जहली हैं वह सब समाप्त हो जाएंगी और आपकी आगे आने वाले जंदिगी खुश्यों से वितीत होगी दोस्तों आशा करते हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो करपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले धन्यवाद